भोपाल से बड़ी खबर मिल रही है, जहां त्योहारों से पहले क्राइम ब्रांच की टीम ने बड़ी कार्रवाई की है। क्राइम ब्रांच ने नकली मावे की दो गाड़ियों को जब्त किया है और सत्तर क्विंटल नकली मावा भी टीम ने जब्त किया है। दरअसल ये नकली मावा ग्वालियर से भोपाल लाया जा रहा था, उसके पहले ही क्राइम ब्रांच की टीम के हत्थे चढ़ गया। खाद्य विभाग के अधिकारियों ने फूड सैंपलिंग ली है। मोबाइल फूड टेस्टिंग लैब के जरिए फिलहाल टीम जांच कर रही है। तो इस नकली मावे को खपाने की तैयारी थी, लेकिन खाद्य विभाग की टीम ने क्राइम ब्रांच के साथ मिलकर इस कार्रवाई को अंजाम दिया, छापा मारा है। चलिए इस खबर पर और जानकारी लेंगे हम हमारे संवाददाता सूरज शर्मा के साथ, हमारे साथ लाइव जुड़ गए। सूरज, क्या जानकारी, कैसे इस कार्रवाई को अंजाम दिया, कितना नकली मावा जब्त किया है टीम ने?
देखिए, दिवाली का मौसम और ऐसे में नकली मावा भी राजधानी भोपाल में खपाया जाने लगा है। और जिस तरीके से क्राइम ब्रांच को सूचना मिली थी, करीब सत्तर से अस्सी क्विंटल मावा दो अलग अलग गाड़ियों में ग्वालियर से भोपाल लाया जा रहा था और अलग अलग क्षेत्रों में इसको खपाने की कोशिश थी। शायद यही वजह है कि जो इन्फॉर्मर के इनपुट्स मिले उसके आधार पर क्राइम ब्रांच ने कार्रवाई की है और करीब अस्सी क्विंटल जो नकली मावा है वो जब्त किया है। खाद्य विभाग की टीम भी मौके पर मौजूद मौजूद थी और मोबाइल यूनिट के माध्यम से सैंपल भी लिया गया है। तो कुल मिलाकर अब खासतौर से क्राइम ब्रांच अलर्ट हो चुकी है, क्योंकि नवरात्रि के बाद जैसे ही दीपावली का त्यौहार आ रहा है और ऐसे में मिठाइयों को लेकर भारी काफी डिमांड होती है और यही कारण है कि हर साल की तरह इस बार भी नकली मावे की जो खेप है वो भोपाल पहुंचने लगी है। लेकिन क्राइम ब्रांच की सक्रियता से अस्सी क्विंटल मावा यहाँ पर पकड़ा गया है और क्राइम ब्रांच को अभी भी अंदेशा है कि और भी कई स्थानों से नकली मावा जो है राजधानी पहुंचने पहुंचने के सिलसिले में आ रहा होगा। तो लगातार अलर्ट जारी भी किया है और सब फूड विभाग की बात करें तो खाद्य विभाग के अधिकारी भी तैनात हैं। क्राइम ब्रांच भी अपने इन्फॉर्मर्स के माध्यम से अलर्ट मोड पर है कि कहीं भी यदि कोई नकली मावा भोपाल पहुंचता है तो वो क्राइम ब्रांच की नजर से ना बच पाए। दीपक।
बहुत शुक्रिया आपका सूरज इस बातचीत के लिए, खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो देखिए, क्राइम ब्रांच की टीम ने खाद्य विभाग के साथ मिलकर इस कार्रवाई को अंजाम दिया है।